एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। मैं CA Chanchal आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel SRTC legal help Hindi में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इनकम टैक्स के कुछ बड़े बदलाव के बारे में जो कि एप्लीकेबल होंगे 1/4/2023 से, और मतलब हम कह सकते हैं कि फाइनेंशियल ईयर 2023-24 और असेसमेंट ईयर 2024-25 में जो आपके बदलाव यहाँ पर देखने को मिलेंगे, इनके बारे में आज हम बात करने वाले हैं। इन चेंजेस का क्या इम्पैक्ट होने वाला है, सारी बातें आज हम इस वीडियो में डिटेल में सीखने वाले हैं। तो हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो अब देखते हैं इन चेंजेस के बारे में। तो देखिए क्या यहाँ पर इनकम टैक्स के नए रूल्स हैं। तो पहला सबसे पहले देखिए डिफॉल्ट टैक्स रिजाइम, जो यहाँ पर अब से 1/4/23 से आपका डिफॉल्ट टैक्स रिजाइम होगा वो होगा न्यू टैक्स रिजाइम। मतलब कि अगर आपको ओल्ड के अंदर रिटर्न भरनी है तो वो आपको सिलेक्ट करनी पड़ेगी, और न्यू टैक्स रिजाइम में यहाँ पर कोई भी आपकी जो डिडक्शन है एटीसी एटीडी की, वो आप यहाँ पे क्लेम नहीं कर सकते हैं, बट आपको स्टैंडर्ड डिडक्शन जरूर मिलेगी। प्लस यहाँ पर देखिए जब भी आपका टीडीएस डिडक्ट करेगा आपका एम्प्लॉयर तो वो न्यू रिजाइम को यहाँ पे डिफॉल्ट मानेगा, बट जब आप रिटर्न भरेंगे अपनी तो उसमें आप यहाँ पर ओल्ड रिजाइम के अकॉर्डिंग अगर आपको लगता है कि बेनिफिशियल आपके लिए ओल्ड रिजाइम है तो आप ओल्ड रिजाइम सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके अकॉर्डिंग आप अपनी रिटर्न भर सकती हैं। ये सेकंड हमारा यहाँ पे चेंज किया है, टैक्स की जो रिबेट है वो इंक्रीज हो गई है। टैक्स रिबेट इंक्रीज मतलब क्या हुआ है, देखिए जो यहाँ पर चेंज आया था इसमें पहले देखिए हमारी जो रिबेट थी वो थी बारह पाँच सौ, अब इसे बढ़ा के यहाँ पर पच्चीस हजार कर दिया गया है, वो भी न्यू टैक्स रिजाइम में। देखिए अगर आप अपनी रिटर्न न्यू टैक्स रिजाइम में भरते हैं तो आपको 87 ए की जो रिबेट है वो बारह पाँच सौ की बजाय अब पच्चीस हजार की मिलने वाली है। तो इससे क्या होगा, आपकी सात लाख तक की जो इनकम है वो यहाँ पर क्या हो जाएगी, टैक्स एग्जाम्प्ट हो जाएगी। देखिए अब थर्ड पॉइंट अगर हम बात करें स्टैंडर्ड डिडक्शन, मतलब देखिए पहले जो स्टैंडर्ड डिडक्शन यहाँ पर सैलरीड पर्सन्स को मिलती थी वो सिर्फ ओल्ड स्कीम में मिलती थी, न्यू स्कीम में इसका कोई बेनिफिट नहीं मिलता था, बट अब से ये न्यू स्कीम में भी अवेलेबल होगी। मतलब जो पचास हजार की स्टैंडर्ड डिडक्शन थी वो न्यू स्कीम वालों को भी सैलरी के ऊपर मिलेगी यहाँ पर। न्यू टैक्स रेट्स, जो नए स्लैब के अंदर न्यू रिजाइम जो है उसके अंदर जो रेट्स हैं उनका स्लैब यहाँ पर चेंज कर दिया गया है। मतलब एक चार तेईस से आप पर जो रेट्स एप्लीकेबल होंगे अगर आप न्यू टैक्स रिजाइम में आ रहे हैं तो देखिए जीरो से थ्री लाख तक आप पर कोई भी टैक्स नहीं लगाया जाएगा। थ्री टू सिक्स लाख पर five percent, six to nine lakh पर टेन परसेंट, नाइन टू ट्वेल्व पर यहाँ पर फिफ्टीन है और ट्वेल्व टू फिफ्टीन पर twenty percent and above fifteen lakh पर यहाँ पर थर्टी परसेंट का आपका टैक्स रेट लगने वाला है। तो जो आपका एल टी ए है मतलब लीव ट्रैवल का जो अलाउंस आपको मिलता था वो भी यहाँ पर लिमिट जो है तीन लाख से बढ़ाकर पच्चीस लाख कर दी गई है। ये जो तीन लाख थी ये दो हज़ार दो से चलती आ रही थी, अब इसे बढ़ाकर पच्चीस लाख कर दिया गया है।
हमारा जो नो एलटीसीजी टैक्स बेनिफिट मतलब क्या है देखिए, जो भी आप इन्वेस्टमेंट करते हैं डेट म्यूचुअल फंड में, वो अब यहाँ पर टैक्सेबल होंगे एज पर स्लैब रेट। पहले देखिए फ्लैट 20% का टैक्स लगता था, 20% का टैक्स लगने की वजह से यहाँ पर टैक्स की अमाउंट कंपैरेटिव कम बन जाती है अगर स्लैब रेट से टैक्स लगाया जाए। अब इस पर स्लैब रेट से टैक्स लगने वाला है आपका। नेक्स्ट देखिए मार्केटेड लिंक्ड डिबेंचर्स, अगर आपने मार्केटेड लिंक्ड डिबेंचर्स खरीदे हुए हैं तो उस पर देखिए शॉर्ट टर्म कैपिटल एसेट माना जाएगा उसे, और उसके अकॉर्डिंग इस पर भी स्लैब रेट के अकॉर्डिंग टैक्स लगने वाला है आपका। पहले इस पर एलटीसीजी टैक्स का बेनिफिट मिलता था 10% वाला, अब वो बेनिफिट आपको इस पर नहीं मिलेगा। ऐसे देखिए जो हम नेक्स्ट यहाँ पर पॉइंट देख रहे हैं, एलआईसी की जो मैच्योरिटी है वो अब टैक्सेबल होने वाली है। मतलब क्या है देखिए, अगर आपकी लाइफ इंश्योरेंस प्रीमियम पर आपको अगर देखिए यहाँ पर प्रोसीड्स जो मिलती हैं वो 5 लाख से अगर ज्यादा है ना, तो ये आपकी टैक्सेबल मानी जाएगी। बट ये जो है ये आपकी यूलिप के जो प्लान्स हैं उन पर ये एप्लीकेबल नहीं होने वाला है। यूलिप के अलावा जो भी आपके प्लान्स हैं उन पर ये आपका एप्लीकेबल होगा 5 लाख की लिमिट। ये सीनियर सिटीजन बेनिफिट्स, तो ये जो सीनियर सिटीजन्स को कई सारे बेनिफिट्स अवेलेबल हैं उनकी लिमिट्स को बढ़ा दिया गया है। क्या बढ़ा दिया गया है देखिए, यहाँ पर जो आपकी मंथली इनकम की स्कीम है उसको 9 लाख कर दिया गया है। पहले ये 4.5 लाख थी, अब इसे 9 लाख तक यहाँ पर बढ़ा दिया गया है। ऐसे जॉइंटली एमआईएस की जो स्कीम है वो भी देखिए यहाँ पर 7.5 लाख पहले हुआ करती थी, अब वहां से बढ़ाकर 15 लाख कर दिया गया है इसे। ऐसे देखिए सीनियर सिटीजन की जो सेविंग स्कीम है वो भी 15 लाख से बढ़ाकर 30 लाख कर दी गई है। तो हम कह सकते हैं कि जो भी सीनियर सिटीजन के बेनिफिट थे उन सभी को डबल कर दिया गया है यहाँ पर। और देखिए यहाँ पर लास्ट चेंज क्या आया है, नो टैक्स ऑन गोल्ड। ये क्या हुआ देखिए, अगर आप अपने फिजिकल गोल्ड को कन्वर्ट करवाते हैं इलेक्ट्रॉनिक गोल्ड रिसीट में, तो देखिए पहले इस पर यहाँ पर टैक्स माना जाता था, इसे कैपिटल गेन मानते थे, यहाँ पर जो भी बेनिफिट होता था और उस पर टैक्स लगाया जाता था। बट अब से ये यहाँ पर आपका कंसिडर नहीं किया जाएगा एज कैपिटल गेन, तो इस पर यहाँ पर आपका कोई भी टैक्स नहीं लगने वाला है। तो इन 10 पॉइंटों में से कौन सा पॉइंट आपके लिए रेलिवेंट है, आप पर कौन सा यहाँ पर फायदेमंद रहने वाला है, किससे आपको नुकसान होने वाला है, वो हमें वीडियो में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आपको कुछ भी जानना है किसी भी बारे में तो वो भी आप हमसे पूछ सकते हैं। अब हमारी अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय।